वोश्चन में लिखा हुआ है, the ratio of two positive number is three is to four, the sum of their square is four hundred, ठीक है तो दो number का जो ratio दिया है वो हमें three is to four दिया हुआ है, और जो उनके square का जो sum है वो 400 दिया हुआ है, तो what is the sum of the numbers, तो बताइए कि आखिर उन numbers का sum कितना होगा है, simple sum बताना है, अब दिखिए चलिए इसे start करते ह हम माल लेते हैं कि जो दो number हैं हमारे हैं आपन solve करते हैं से, हमारे जो दो number है, एक है x और एक ले लेते हैं आपका y, clear हो गेता, अब हमें ratio दिया गया है, तो ratio में साफ साफ का है कि x upon y जो है वो अपना three by four हो गया है, ठीक है, यहां से आप x की value निकाल सकते हैं, three by four into y हो जा आपको दिख रहा है, आप यहां से इस x की value उठाईए और यहां पर इसमें put कर दीजे, तो जैसी आप रखेंगे तो three by four y का square plus y का square is equals to four hundred हो जाएगा, आप यहां से nine by sixteen y square कर दो, y square यह फिर से four hundred, ठीक है, यहां से LCM ले लिजे, nine y square plus sixteen y square और यह four hundred into sixteen हो गया, clear हो गाई जि पूर दीजे, तो आपके पसा जाएगे, पचीस y square is equals to four hundred into 16, अब यहां से y square की value निकाल लीजे, तो आपको दिख जाएगा, four hundred into sixteen upon me, पचीस, इसे काट दो, five five is a twenty five, five is a forty, और यह zero, five, यह one जा, five one जा, five six, ठीक है, five six is a thirty, तो sixteen, sixteen का square, अब अपने को y की value निकाल लीजे, त तो y बराबर तो आजाएगा भईया, 16, अभी तो यह y निकला है, x की value यहां पर रखी हुई है, तो इसमें जरह x की value, यहां पर अगर मैं y रख देता हूँ, तो x निकलाएगा, x is equals to three by four, y की value है 16, ठीक है, तो इस four से four काट दो, भई, x बराबर आगया, three fours are twelve, और पूछ पूछा गया है, यह देखिए, यहां पर question में पूछा गया है, sum of the numbers, सिर्फ sum बताएगे, sum of the numbers, बतला है, जो हम जाए number माने, x और y, उनका sum निकालना है, तो हमारे पास एक है 12, और एक है 16, तो भईया यह आगया, 6, 2, 8, और यह 28, अब दोस्तो अगला question हमारे पास, what least value must be assigned to x, कौन सी value, x की जगा पर क्या आएगा, so that the number, यह जो number है, यहां पर, यह दिखर, आपको यह x हमें निकालना है, इस x की जगा पर कौन सी value आएगी, जिसके करण से यह जो पूरी value है, यह 8 से divide हो जाएगी, लिखा हो है न, 8 से divide, अब देखिए, आप सभी ने 8 से divide के rule अब इस number के बारे में देख लिए, तो यहां पर लिखा 63576x2, अब दिक्कत है कि इसके last के तीन डिजिट में ही वो x आता और हमें वही पता करना है, तो हमें पूरा divide करने के जरूत नहीं है, तो हमें सिर्फ यह 3 डिजिट divide करनी 8 से, अब x की value वहाँ पर आला कि आपको option म हो जाएगा, इसको divide करेंगे तो 8, 7 जा आपका जाएगा 56, ठीक है, 8, 8 जा 64 हो जाएगा, 56, यह बचा 4 और यह, तो 8, 5 जा 40, clear है, बचा 2, मतलब भी divide नहीं हो रहा, मतलब 0 नहीं रख सकते, तो x की value एक बार 1 रख के देख लो, जैसी आप रखेंगे 6, 1, 2, और फिर से होता है, और 8, 6, 48 होता है, 8, 6, 48 होता है, तब भी नहीं हो सकता, क्योंकि remainder बची रहा है, वहाँ पर, ठीक है, अब अगला देख लेता है, भई, x, x बराबर रख लेता है, 2, तो आपने जैसी x बराबर 2 रखा, तो 6, 2, 2, clear है, अब इसको divide करके देख लो, भईया, तो 8, 8, 8 जा 64, जादा बजाएगा, 8, 7 जा 56, आपर यह बच गया 6, और यह 2, और आपको फिर से दिख रहा है, 62 भी कहीं पर भी 8 की टेबल में नहीं आता, मतलब यह भी नहीं हो सकता, तो अब 3 value पूट कर लिजे, 6, 3, 2, भई, 8, 7 जा 56, 8, 8 जा 64, तो 8, 7 जा 56 ही करना पड़ेगा, अभी भी 7 बचेगा, और यह 72, और आपको मालू में 8, 9 जा होता है, 72, यानि कि X की value जो है, वहाँ पर वो होगी 3, the sum of 10 terms, 10 terms कहीं गई है, of the arithmetic series is 390, तो arithmetic series में, जो 10 terms रखी गई होंगी, मतलब यह से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो total जो इनमें terms है, वो 10 है, और वो कोई भी number हो सकते है, हमें पता नहीं हो number कौन से है, ठीक है, XYZ हमें नहीं मालू में, लेकिन उसमें 10 total हैं, ऐसे 10 हैं, और उनका जो sum आया है, वो 390 आ गया है, ठीक है, मतलब इनको जब जोडा गया, इतने सारे number को, तो हमारे पास जो sum आ गया, वो आ गया, 390, clear है, अब इसमें कहा गया, if the third term of the the series is 19, मतलब जैसे माल लो कि ये, ये first, ये second, और ये वाला third, तो ये वाला जो term है न, ये इन्होंने कह दिया है, कि ये 19 है, है न, ऐसी करते करते पूरे 10th term तक होंगे, तो इसलिए 10 हैं, पूरे के पूरे, और इन सब को अगर मैं जोड़ दू, तो मेरे पास answer 390 आता है, त आप देगे दोस्तों, इसको solve करने के क्या क्या तरीके में आपको सची से सबता जाता, देखिए, just sum of AP कहा जाता है, मैंने आपको एकात वीडियो में आपने देखा होगा, part 4 में मैं अच्छे से बताया है, part 4 किसी ने नहीं देखा है, तो एक बार वो part 4 देख ले ताकि उस सम निकालते हैं, तो आप देख रहें ही, जो भी arithmetic series है, उसका sum यह है, clear है, ऐना तो इस तरह से निकाला जाता है, तो जैसे आपने दस नंबर देख रहे हैं, तिसको निकालने का यह एक तरीका होता, यह एक short trick कहलो, एक चोड़ीचा जो भी कहलो, इस से निकाला जाता है, इ आपको कितने number है जो जोड़े गए हैं तो वो 10 है तो आप यहाँ पर इसमें आसान से 10 रब्द होगे यह 2 ठीक है 2 A का मतलब होता है first term और वो ही तो पता नहीं है plus N मतलब फिर से हो गया और यह D, D होता है difference ठीक है लेकिन एक और चीज़ उन्होंने दी है इस question में और वो है भईया कि third term दे दिया है 90 देखिए जब भी पूरी arithmetic series का sum बोला जाए तो यह formula इस्तमाल करिए और जब भी आपको बीच का कोई term निकालना हो तो इसे कहते है nth term है न की जगह पर one हो सकता है two हो सकता है three हो सकता कुछ भी हो सकता मतलब जो दस जोड़े जा रहे हैं आसान बाश्या में जो दस जोड़े जा रहे हैं उनमें से अगर कोई निकालना हो तो formula इस्तमाल हो जाता है भाईया nth term के लिए जिसे हम कहते है a plus n minus 1 into d clear है दोस्तों यह बहुत अच्छे देख लिए यह बीच की numbers के लिए आपको यह formula है पूरे के लिए आपको यह बड़ा सा formula है पात है कि हमारे पास अभी nth की value क्या दिये तो अभी उन्होंने third दिया हुआ है third term तो देख रहे हैं तो a plus यह यही वाला n है ना इसको उपर वाले n से मत करने यह यह जब पूरा पूछा जाए तो यह वाला formula होता है और जब बीच का अई-कात पूछा जाए तो यह वाला formula होता है तो इसमें n का मतलब है कि कौन से position के लिए निकाली हुई value है यह third केली हुई तो हम भी third पर ही बात कर रहे है तो n की value अगर 3 होगी तो इसकी पूरी series में n जहाँ जहाँ पर है वहाँ पर 3 ही रखना है तो 3-1 into D ठीक है तो यह 3rd term आपका क्या निकल जाएगा A और यह 2D clear होगे दोस्तों अब भाई यह 3rd term निकल लिए तो आप क्या करो कि इसको माल लो भाई यह है equation number first तो अब इसको solve कर लेता है तो इस 0 से यह 0 कट गया भाई 2 को इधर भेज़ दो गया तो यह 78 हो जाएगा clear है और यह यहाँ पर जो बज़ गया वो है 2A प्लस 9D तो इससे मैंने equation 2 दे दिया तो 2A प्लस 9D बराबर 78 है और यहाँ पर आपको दिख रहा है तो भाई इस 3rd term की value दे रखी ने ने लोगों ने यह 19 दिए तो आप इस 3rd term की जगा भी तो 19 रखो तो 19 is equals to A plus 2D तो आपको दिख रहा है कि 2 equation बन चुकी है एक equation यह है इसको अटा लो और एक equation यह है तो कैसे होगा A plus दोनों को पहले लिख दूँ A plus 2D बराबर में 19 और 1 है भाई है 2A plus 90 बराबर में 78 अब आपको मालूम इसमें 2 का into कर तो इसको बराबर करने के लिए तो इसमें 2 का into होगा यह 4 बन जाएगा 38 ठीक है माइनस कर देंगे माइनस करने पर यह दोनों तो कट गए ठीक है और यह प्लस में यह भी माइनस हो जाएगा यहाँ जो प्लस में होता हो माइनस में हो जाता है ध्यान रखिए साइन चेंज हुआ जाता है यह प्लस में था यह भी माइनस में हो गया यह प्लस में हो गया यह इस एट की वेल्यू आप चाहिए यहां रख दो फटा फट से यहां रख दो तो भी आपको मिल जाएगा तो 19 इस इक्वस टू ए प्लस टू इंटू इंटू डी किता दिये दिया भाई यह 8 दिया हुआ है तो 19 इस इक्वस टू ए प्लस 16, 16 को उधर बेज दोगे तो 19 माइनस 16 इस इक्वस टू ए आ जायेगा 3, A बराबर 3 आ गया इसे इसे ही फर्स टम कहते हैं और यही हमें निकालना ही था उसमें क्लियर है गाइस है न तो यही इसका आंसर है थोड़ा सा है वी है पर इसे एक बार और देखिए ताकि आप समझ जाए क्योंकि इस तरह के कुश्चन जो है अपने S.S.C. में सबसे ज़्यादा आम है और खास तौर पर CGL के मेंस में इस member of a club contributes as much पैसे यहां पर rupees भी है उन्होंने rupees भी दिया है and पैसे भी दिये तो उस club में जितने भी लोग है वो उतने ही पैसे लगाते हैं जितने उसमें member है तो इसों समझाने के लिए क्लब ले लेते हैं ठीक है क्लब में माल लेते हैं यह 10 बंदे एक दो तीन चार पाँ है न यह कॉमा है यह 6 यह 7 यह 8 यह 9 यह 10 ठीक है अब आपको दिख रहा है कि 10 member है इसमें इसमें 10 members है ठीक है यह example ले रहे हैं आपन समझने के लिए अब इसमें 10 member और इसमें question भी कहा गया है कि each member contributes as much rupees and as much पैसा as the number of members of the club जितने लोग है मतलब यह कह रहा है कि एक बंदा उ एक group में तो पैसा और रुपे दूनों लगा रहा है ठीक है तो वो उतने ही तो एक बंदा यह एक की बात है ठीक है यह एक की बात है तो एक बंदा उतने पैसे लगा रहा है यतने member है तो कितने member है भी यह 10 तो मतलब उसमें 10 पैसे लगाए और कितने रुपे लगा रहा है जितने member है उतने हैं तो 10 रुपए भी लगाए आपने ये चीज बहुत चीज पढ़ी कि अगर एक 10 रुपए लगाता है तो 10 10 persons कितने लगाएंगे ये 10 persons लगाएंगे 10 इंटू 10 clear बात माल लेते हैं कि अभी तो हमें नहीं पता है कि कितने member है तो हमने ले लिए ये x अभी तो हमने example ले लिए था 10 का अभी हमें मालूम नहीं कितने number और अगर एक एक बंदा उतने ही पैसे और रुपए दे रहा है जितने की number है तो आपने क्या किया जितने member थे उतने में ही उतना इंटू कर दिया है याने कि अगर ये x है तो x कई इंटू करना है याने की x इंटू x याने की x square ये रुपए है देख लेते question आगे पढ़ लेते चलिए आपको समझ में तो आ गया कुछ-कुछ अगर जो total contribution है पूरे members का जोड़ दिया जाए मने एक दो तीन चार दस के दस ने जो पैसे दिये वह 25-25 है आप पहले क्या करना है अपने को हर चीज रुपीज में convert कर लेना है तो माल लेते है total rupees निकाल लेते है आपन ठीक है total rupees कैसे निकलेगा आप ये दिखी जाए क्या करना है आपको भी x member है अपने ठीक है x member ने x rupees लगाए तो आपको दिख रहा है x square अगर जितने भी member होंगे उन्होंने उतनी संख्या में पैसे लगाए तो संख्या और रुपे तो एक जैसे ही हो गया लगग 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 इसलिए x square हो गया ये बात clear हो गया ये rupees है अब बात है कि उन्हें total पैसे भी तो लगाए है total पैसे भी तो कितने थे जितने members थे और x पैसे ही लगाए है ठीक है तो ये भी तो हो गया x square पैसे अब बात है कि भई एक unit में convert करना पड़ेगा इन दोनों को या तो मैं पैसे पैसे में रख लो या तो रुपे में रख ल अब दिखिए क्यों यही हो जाएगा भाई क्योंकि उन्होंने रुपए भी लगाए है और पैसे भी लगाए है और दोनों मिला करके ही मुझे दिया हुआ है पचीस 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 क्लियर है बात तो आप समझ चुक है कि अपने अगली एक्वेशन क्या होने वाली भी है यहाँ पर दिख लिजे एक्स स्क्वाईर प्लस एक्स स्क्वाईर बाई 100 इस एक्स एक्स स्क्वाईर यह पचीस अब भाई इसको फटबड़ सौल कर लो तो आपको इसको लिख सकते हो आप 101 इंटू 25 इंटू 25 और इसमें 100 अलग से लिखा हुआ है तो आपने भी लिख दिया है यहाँ पर यह 100 रहा ठीक है अब आप इस 101 से इस 101 को काट दिजे और एक्स स्क्वाईर को उस तरफ भेज दीजे तो यह रूट को उधर डाल दिजे भी है तो इंटू 25 इंटू 100 हो गया क्लिर हो दोस्तों अब आपको मालो में यहां से निकलेगा तो यह तो पांच बन गया और यह वाला बन गया वह यह दस तो आंसर एक्स बराबर कितना आ गया पचास यह नूमिरिटर और डिनॉमिरिटर खेल है आप सभी को पता है यह ना कि ऊपर वाली जो चीजे होती है वो नियूमिरिटर होती हो नीचे वाली जो चीजे होती है वो डिनॉमिरिटर होती है और यह फ्रेक्शन है सबसे बड़ी बात तो अब इसमें कहा गया कि नूमिरिटर ऑफ फ्रेक्शन is multiple of two numbers मतलब और यह मतलब जो नियूमिरिटर है वो multiple है दो न एक वाला जो है आपका smaller वाला है और उनी दोनों का into है ठीक है तो greater और smaller और यह देखे जो पहला वाला number उसने बोला कि greater than other by two यानि कि दो से बड़ा यानि कि आसान भाशा में ये वाला इससे दो छोटा है यानि कि minus two ठीक है जो भी इसकी value होगी greater से greater असान भाशा में greater minus two ठीक अब greater number के बारे में बात करी जा रही है ठीक है greater number is smaller than denominator और greater number जोगे denominator से smaller है यानि कि denominator से smaller है by four यानि denominator जितना भी होगा उसमें से minus four clear है अब देख लेते हैं मतलब यह हो गया कि अगर smaller निकालना है तो greater चीए greater निकालना है तो denominator चीए तो denominator क्या है तो फिर आगे लिखाए if the denominator यह देखे seven plus c जिसमें कि c को कहा गया है कि minus seven से बड़ा ही होना चीए अच्छा मैं थोड़ा समझा देता हूँ आप बड़े होने का मतलब क्या होता है देखे minus में कैसी value होती है जब आप minus one minus two minus three minus four minus five minus six और minus seven आप देखने है आप जैसे से इधर जाते जाएंगे तो आप minimum ह होते जा रहे हैं ठीक है आप minimum हो रहे है और जैसे जैसे आप इस तरह आते जाएंगे तो आप maximum होते जा रहे हैं तो आप से मैं पूछू कि minus one बड़ा है कि minus seven बड़ा है तो आपका answer को रोगा मैनेस one बड़ा है और minus seven झोटआ है ठीक है तो इससे बड़ा आपूला गया है तो मैनस 7 भी उसमें नहीं आएगा, मैनस 6 आएगा उसमें, क्लेरों के बात उससे बड़े यूदि चलेंगे, तो ठीक है भई हमारे पास यह है कि 7 प्लस C जो है यह बिल्कुल इससे बिल्कुल फिक्स है, इसे कहते हैं, इस फ्रेक्शिन की वैल्यू निकालना है, आपको मालू में आना चाहिए, तो इसको थोड़ा सा और सिस्टमेटिक अगर मैं लिख दू, तो कैसे लिख चाता हूं इससे, तो नीचे तो हमें clear है कि 7 plus C ही रहेगा ठीक है और greater और smaller number देख लेते हैं तो greater मैंने आप से क्या कहता है यहापर देख रहा है denominator minus 4 तो denominator अगर इतना है तो मैं लिख सकता हूँ 7 plus C minus 4 clear और इसके बीच में into है numerator दो number का into है और अभी मैंने क्या कहा smaller से smaller की value कहा कि greater में से minus 2 तो greater की value यह आ गई है कितना कम करना पड़ेगा कि smallest आ जाएगा तो 2 तो फिर यहाँ पर आपको greater में से minus कर दो 2 आपको दिख रहा है पूरी value आपकी create हो गई है अब सिर्फ बचा हुआ है वहिए C तो पहले इसको और simplify कर लीजिए तो यह साथ में चार गया तो 3 यानिकि यह आ जाएगा 3 plus C ठीक ह अब आपके सामने जो है अब देखिए इन में आपको values पूट करनी है और आपको इसलिए कहा गया है कि C की value जो है वो minus 7 से बड़ी ही होनी चाहिए अब देखिए दोस्तों हमें बोला गया है यहाँ पर साफ-साफ minimum value का मतलब है कि सबसे minimum यानि-7 से जो है ऊपर आईए यान मैंने 7 से यह देखिए यहां तक आईए फिर 0 जाईए 1 जाईए 2 जाईए सब रख सकते आप लेगिन आपको वही चुनना है minus 7 को छोड़ करके ऐसी कोई value रखो minus 6 रखो minus 5 रखो minus 3 minus 2 ऐसमें से कोई भी एक रखो जो सबसे छोटा इन में से कौन सा है जो minimum fraction की value निकालेगा सबसे value छोटी किसको रखने से आएगी तो आप चाहें तो इन में से सबके सब आप मैं बिल्कुल चाहँगा कि आप रख के देखो क्योंकि मैं video बना रहा हूं तो मुझे थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा इस चीशा कि video length ना ज्यादा रभी हो इसकी ठीक है तो अभी होते हैं और negative के number minimum होते हैं और हमसे कहा गया है कि put करते जाएं करते जाएं तब तक जब तक आपको minimum value ना मिल जा है clear यह बात तो हम यह आपर क्या रखने वाले minus 2 यह सब आपको करके देखना है तो 3 minus 2 clear है और 1 minus 2 यहाँ पर आजाएगा 7 minus 2 इसको solve कर दीजिए तो 3 minus 2 यह हो गया 1 plus का और यह वाला हो जाएगा minus 1 और नीचे बचा 5 आपको दिख रहा है plus minus का यह minus minus 1 by 5 तो यह fraction आगे आपका minimum वाला a number when divided by एक कोई number है n करके माल लेते हैं और ऐसे लिख लेते हैं a number when divided by the sum of 555 and 455 इन दोनों को जोड़ दो तो आपको दिखेगा कि 555 plus 445 का sum आ जाता है 1000 मतला आसान भाशा में वो कह रहे है कि कोई भी number जो 1000 से divide करने पर तो यह number यह रहा और यहाँ पर 1000 लिख दे ठीक है तो divide करने पर gives two times their difference as quotient, quotient का मतलब होता है भागफल, भागफल मतलब कितने one जा, two जा, three जा, four जा जो आप लिखते हैं यहाँ पर यह भागफल होता है, तो उसे quotient कहते हैं और 6 नीचे होता है, ठीक है, 6 यहाँ पर आता है, यह 6 होता है जिसे remainder कहते हैं तो और यह होता है आपक difference कर दो एक है, इनका जब आप difference कर देंगे तो आपको मिलेगा कितना 110 है ना इनका difference करो ना 500 यह इत्ता, आपको दिख रहा है शूण एक 110 मिल जाएगा, इनका two times करना है difference का, तो यह difference, इसका two times मतलब हो गया, वो यह 220, जेक है two times करना था difference का, तो मतलब आसान भाशा में जो फल है वो 220 है, and 30 as the remainder, और जो 30 है वो 6 बचा हुआ है, तो मतलब आपने कुछ चीज माइनस की, और इसके बाद जो 6 बच गया वो 30 है, तो हमें निकालना है find the number, कि number क्या होगा, clear होगे दोस्तों, अब देखिए इसको निकालने का तरीगा क्या, आपने कई सारे formula देखे होंगे number को निकालने के, उस formula को भी थोड़ा समझाजता हो, आपको देखे, यह जो, आखिर यह 30 कैसे आया, थोड़ा समझनी कुछ करिए है, यह तीन चीज है अगर आपके पास हो, तो आप यह कैसे निकालेंगे, यह थोड़ा सा logically समझेंगे, देखिए यह 1000 लिखा हुआ हुआ है उपर वाले 100 से minus किया होगा, तो यह remainder आया होगा, clear यह बाद, यानि कि अगर इस number को निकालना है, तो कैसे कैसे number निकलेंगे, देखे जरा process को, मैंने क्या किया है, 1000 into 220 किया हुआ है, भाई, इसमें into किया, तभी तो यह number आया है, लेकिन यहाँ पर जो number आया, वो इससे 30 कम ह हो गया, तभी तो यह 30 बच गया है, ठीक है, तो मैं क्या करूँ कि यह जो मैं into कर रहा हूँ, और यह जो number आ रहा है, ठीक है, यह number इसमें 30 कम है, यह 30 इसमें जोड देता हूँ वापस से, तो भाई, मैंने इनके into में 30 जोड दिया, और जैसे जोड दूँगा, तो क्या मु इस तरह की equation देखते रहते है, आप इसमें कर रहे हूँ, क्या पहले, एनके into कर दो भाई, यह 20 और इसमें 30 और लगा दो यह रहा, अब इसमें 30 को जोड दो, तो यह जो number दिख रहे है, यह पर 30 आ जाएगा, 2200 और 30, तो यह है वो number, clear है guys, इसमें कि देखिए, on dividing a certain number, फिर अब उन्हों ने काए कि अगर वोई number जो है, वो 18 से हैं डिवाइड करते हैं, तो what will be the remainder, तो remainder क्या आएगा, बताइए, अब यह नहीं पता है, तो दीखिए, ऐसे में क्या करना होता है, कि आपको जो remainder बच गया है पहले वाले से, तो अगर इसका remainder निकालना है, तो यह जो नया divide है न, 18 से divide करने वाला, आप इसको divide कर दो, इसको divide करने के बाद जो remainder आएगा, वह remainder यहां आना था, कर दीजो भी है, 18 से divide कर दीजो 47 को, तो आप जैसी divide करेंगा, 18 तो 36 बारी जाएगा, यह 1 और यह 1, यानि कि 11 ही remainder इसका answer है, that's it, the sum of 3 numbers, 3 numbers का जो sum है भाया, वो 252 है तो माल नहीं थे कि भई एक A है, एक B है, एक C है, तो यह 3 numbers का sum है, 252, if the first number is thrice the second number, पहले इसको समझ लीजे, ठीक है, first number is thrice the, sorry, first number is thrice the second number, तो A is equals to thrice, मतलब कि 3B, लिए दो दोस्तों, आप यहां से इसका ratio निकाल सकते है, इसका ratio जो आ जाएगा, आपके सामने वो आ जा third number is 2 by 3, यहने कि C जो है, 2 by 3 है, A के, clear है दोस्तों, तो यहां से आप निकाल सकते हो, यह C by A, तो वो आ जाएगा, 2 by 3, clear हुआ गए, ठीक है, अब बस करना कुछ नहीं है, आप इसका ratio निकाल दीजे, इन तीनों, आप देखिए, A, B और C, जब भी ऐसा हो जाए तो आप इ 3 is to A, A is to B, यहने A, B, C भी आप लिख सकते हैं, उसे फराखने पड़ता, ठीक है, अब बस यहां पर फटा-फट से रख दिए, कि C is to A कितना दिया हुआ है, यह 2 by 2 is to 3 दिया हुआ है, ठीक है, यह देखिए, यहां पर दिया हुआ है, और A is to B, इसके नीचे लिखना है अ 9, ठीक है, और यह 2, 3 दिया हो गया, 6, clear, अगर यह 3 से डिवाइट हो रहे है, तो 3 से डिवाइट कर दीजिए, इन सब को, तो यह 1 हो जाएगा, यह 3 हो जाएगा, और यह 3, 2 दिया हो जाएगा, तो सही रेशियो जो बच गया, C is to A is to, और B का, वो है बही है, 2 is to 3 is to 1, नहां से A plus B plus C, तो हमारे पास इस रेशियो के हिसाब से आ रहा है, 6, लेकिन हमें दिया हुआ है, कि original जो तीनों को जोडने पर आ रहा है, A plus B plus C, वो है 252, कहने का मतलब यह हुआ, कि हमारी 6 unit बराबर है, कहीं न कहीं 256 के, यानि कि 6 unit is equals to 256, हमारे हिसाब से आ रहा है, लेकि question के हिसाब से दिया है 256, और question के हिसाब से solve करना है, तो हम इसको equivalent कर देते हैं, कि हमारा 6 unit बराबर 256 के, तो हमारी एक unit कितनी होगी, 6 है, तो आप जैसे इसको divide करो, तो आपके पास आ जाएगा 42, मतलब एक unit बराबर है 42 के, अब देखिए हमें बोला कौन सा निकालने के लि आ रहा है, तो मतलब 1 unit, 1 unit की value कितनी है, 42, मतलब answer ही कितना हो गया, 42, suppose करो हम से बोलते हैं, आप निकाल करके दिखाओ A, या आप निकाल करके दिखाओ C, ठीक है, C निकाल के दिखाओ, मतलब 3rd number निकाल करके दिखाओ, ऐसा बोलते है, 3rd में हमारे पास क्या लिखा हुआ ह 42 है, तो 2 unit बराबर कितना हो जाएगा, तो C में क्योंकि 2 unit है, तो 2 unit बराबर हो जाएगा, 42 into 2, यानि कि आप देख रहा हो, 84 आ जाएगा, समझ गया ना, आप सभी कि सभी, तो इसे ratio से solve कर दिये जाता है, ठीक है, अगला question अपना, फिर से वैसा ही है, कि the sum of 3 numbers is 2, ठीक है, तो फिर से माल लेते हैं कि A plus B plus C, 3 number है, और उनका sum जो है, वो 2 है, ठीक है, यह according to question हमें दिया हुआ है, clear है guys, आगे लिखा है, first number is 1 by 2 times of the second, जो first number है, वो second के half है, तो यहाँ पर लिख लो भईया कि कि क्या दिया हुआ है, तो first number is 1 by 2 of B, तो आपको दिख रहा है, आप यहा 4 times of the second, यहनि इन दोनों का relation है, तो लिख देते हैं कि third जो है, वो 1 by 4 times है, B के, ठीक है, तो यहाँ से आपको, यहाँ से आप निकाल सकते हो, B by C, तो भईया करना किया है, C को इधर बेज दो, 4 को इधर बेज दो, तो 4 upon में 1, और C नीचा जाएगा, B by C आगे, ठीक है, हमेशा ऐसी करना है न, यह वाले का इस से, तो यह 2 आ जाएगा, और इसका इस से, तो यह 8 आ जाएगा, और यह 1 का 4 से, तो यह 4 आ जाएगा, ठीक है, अब यह 2 से कट रहा है, आपको दिख रहा है, तो यह 2 1s आ, 2 4s आ 8, और 2 2s आ 4, तो सही रेशो आ गया भी है, 2 is to 4 is to 1 और यह है, A is to B is to C, ठीक है, तो मालनों कि A यह है, B यह है, और C यह है, ठीक है, तो अब मैं आप से पूछू कि भाई हमारे equation के इसाब से, A plus B plus C कितना आ रहा है, तो हम अगर मालने की भाई है, A 2 है, plus 4 है, plus 1 है, तो हमारे इसाब से, A plus B plus C का value कितना जाएगा, 2 plus 4, 6 plus 7, ठीक है, तो हमारे इसाब से तो 7 है, लेकिन question के इसाब से कितना दिया हुआ है, 2, याने कि हमारा 7 unit बराबर है उनके 2 के, तो हमारा 1 unit कितना हो जाएगा, भई है, एक unit की value निकालो, तो 2 by 7 आ जाएगा, तो यह है 1 unit भई, अब देख लिए कि कौन सा निकालना है, तो इनने क कितनी हो जाएगी भई है, तो 4 unit की हो जाएगी, 2 by 7 into 4, यही होगा, इसमे 4 into हो जाएगा, तो यह answer आ जाएगा, 4 to the 8, 8 by 7, clear है दोस्तों, आप्शन बने लिखे नहीं, 8 by किसी होता, और वह इसका answer होता, ठीक है दोस्तों, अगला question जो हमारे पास, 3 numbers are in arithmetic progression, whose sum is 30, अब दिख जाता है, और फिर इनने ये काई कि तीनों का product भी इतना है, और फिर बात ये कि जब 3 equation होती है, अब यह AP में आ गई है बात, और हमारे पास इसके अलावा कोई भी data नहीं है, तो AP में हम क्या करते है, कि जो 3 numbers होते है, वो एक दूसरे से छोटे बड़े होते हैं, यह सभी को अब हमने 3 numbers ये माल लिए, अब इनने बोला है कि find the greatest number in the AP, तो बड़ा number आपको निकाल करके दिखाना है, तो पहले तो आप ये difference याद रखिए कि अभी तक जो question कर रहे थे, उसमें AP नहीं था, और अब इसमें AP है, तो इससे इस तरह से solve करना होता है, चलिए देख लेते है तो ये minus का D, plus का D हट जाएगा, 3A बचेगा, 30 हो जाएगा, A is equals to आपको 10 मिल जाएगा, clear हो गया guys, ठीक है, अब बचा भईया कि अपने को निकालना है D, तो अगली line उन्होंने दी हुई है कि इनका product जो है, वो 910 है, तो product मतलब कि A minus D into A, into A plus D, ये भईया किता दे दिया ह अपने को 910 दे रखा है, तो अब देखें दोस्तों, यहाँ पर हमारे पास A already दिया हुआ है, तो हम यह करेंगे, बस A की value put करते है, तो 10 minus D, यहाँ पर दिया हुआ है, 10 और यहाँ पर दिया हुआ है, 10 plus D, clear है, और यह 910 चली रहा है, अब आपको दिख रहा है, यह 0 से A plus B का formula बन गया, और जब भी A minus B plus B, A plus B होता है, तो इससे आपन क्या लिखते है, A square plus B square, यहाँ यहाँ पर यह identity यूज हो जाएगी, पूरी की पूरी, यह पूरी की पूरी जो है, identity आपकी यूज हो जाएगी, तो भईया बस लगा दीजे, A अपना 10 है, और B अपना D है, तो इन दोनों का formula का क्या use हो जाता है, यह बन जाता है, तो यही बना दो, यहाँ पर ला करके, तो A square मतलब 10 का square, ठेक है, और B square मतलब यह D का square, यह D का square कर दिया, ठेक है, और यह हो गया भई, यह 91 के, ठेक है, इसको open कर दीजे, तो 100 minus D square is equals to 91, भई, अब D square निकालोगे, तो क्या करना है, D square को इधर भेज दो, 91 को इधर भेज दो, तो यह हो जाएगा, भई, यह 100 minus 91, ठेक है, आपको दिख रहा है कि D square is equals to, किता बज जाएगा 9, तो D is equals to, किता जाएगा 3, clear होगी बात, तो मतलब आपके पास D की value है 3, A की value है 10, निकालना था, उनने का था, greatest number, greatest number में लिखा हुआ, A plus D, तो बस A plus D कर दीजे, तो A plus D, याने कि A plus D हो जाएगा आपका 13, तो 13 वो बड़ा number है, अगला question है दोस्तों कि 21 times of a positive number is less than its square by 100, अब देखिए, यह काफी अटपटी से line है, पर समझने में थोड़ा सा आसान ही है, जाधा cut-in भी नहीं है, देखिए तो आप सबसे पहले तो number है, फोकस रहे ही, माल लेते है number X है, और उसका 21 times है, तो हमने लिख दिया भी है, तो हमने यह line अपनी इत्ती solve कर दी, अब इन्ने का है less than, मतलब minus वाली बात है, लेकिन less than किस से, its square, ठीक है, उसके square से यह less है, तो भाई लिख देते है, equal to में X square, अब भाई किता less है, अब यह देख लेते हैं, तो यह कहा है, इन्ने less है, भाई यह हंड्रेट से, तो बस भाई यह बनगी equation, clear हो तो ऐसी आप अगर रुक के और थम करके equation बनाएंगे तो आपसे बन जाएगी, ठीक है, अब आपको करना कुछ नहीं है, अब इनने बोला है क बस find the value of the positive number, मतला x की value निकाल दीजे, clear हो गया, तो अब इसको क्या करो, बस इसको इधर कर दो, आपको दिख रही कि quadratic equation बन जाएगी, तो x square, यह 21x इतर रहागा, तो minus 21x और यह minus 100 इधर ही रहागा, और equal to 0, अब आपने इस तरह की equation solve करिए, अब देखे, अब आपको क्या करना है, अगली step हमारी जो यह है, कि आपको यह जो बीच वाला दिख रहा है, 21, इसको आप इस तरह से तोड़िए, कि आपको, इसको दो number में तोड़ना है, आपको, दो number में, ठीक है, दो number में तोड़ना है, जिसको plus यह minus करने पर, देखे, ध्यान सुनिए, plus minus करने पर तो एक है, 25 और एक है, चार, भई, 25, चौके 100 भी होता है, 25 में चार चलेगा, तो 21 भी होता है, तो plus minus करने पर 21 ही आ रहा है, और आपको into करने में, आपको यह मिल रहा है, clear है, तो बस भई उसको तोड़ दिए, अब देखे, अब minus का ध्यान रखना है, तो अब यहाँ पर minus है, मतलब यह हुआ कि बड़ी संख्या minus में होगी और छोटी संख्या plus में होगी, और दोनों में x है, तो यहाँ पर भी x होगा, और यहाँ पर भी x होगा, तो हमने 21 को तोड़ लिया, इन दोनों में, clear है, और minus 100 को वैसे लिख दीजिए, 0 का 0 हो जाएगा, और यह आपका x square का x square रहेगा, इन दोनों को बना लो ऐसे, फटाफट से, इसमें से जो common निकाल सकते वो है x, तो यह बचेगा x minus 25, ठीक है, और इन दोनों में से जो आप common निकाल सकते हैं, तो वो है 4, तो 4 निकाल लेंगे, तो यहाँ भी बचेगा x minus 25, is equals to 0, अब आपको दिख रहा है कि यह x minus 25 common आ रहा है, पूरी equation में से तो हमने x minus 25 निकाल लिया, common x minus 25, और जो बचेगा वो है वो है, यह x plus 4, अब क्या करना है, अब आपन लगाएंगे इसमें either और और, either का मतलब होता है, एक बार इसको 0 के बराबर रख दो, एक बार इसको 0 के बराबर रख दो, जब इसको रख आपको यह वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा, अगर यह वीडियो अच्छी लगी है, तो इसे सब्सक्राइब कर लिजे इस चैनल को, और शेर करिए इसे अपने दोस्तों के साथ, और ऐसी वीडियो की जानकारी के लिए, बैल आइकन को प्रेस करिए, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पार्ट में, तब तक के लिए जय हिन, जय भारत!